नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civilservices में। यूपी पीसीएस प्री 2018 का जो है परिणाम यानी कि रिजल्ट को इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने निरस्त कर दिया है। एक चीज़ यहाँ पे समझने वाली ये है कि परिणाम निरस्त किया गया है, परीक्षा निरस्त नहीं की गई है, ठीक है। तो यहाँ पे ज़्यादा स्पेकुलेशन मत लगाइए। दूसरी चीज़ ये है कि इसमें आगे की स्थिति तो है जो होगी वो ऑफिशियली आयोग ही स्पष्ट कर सकता है और कोई नहीं स्पष्ट कर सकता है। लेकिन प्रीवियस अगर आप एक्सपीरियंस देखेंगे यूपी पीसीएस में, पिछले जो है चार पाँच सालों में जितनी भी परीक्षाएं हुई हैं कुछ ना कुछ वहाँ पे विवाद जरूर रहा है। और लेकिन एक चीज़ है कि आयोग मेरे हिसाब से तो एक तो ये ऑप्शन है कि आयोग सुप्रीम कोर्ट जाके ये यहाँ पे स्टे लेके 18 जो अभी अक्टूबर से आपका ये होने वाला एग्ज़ाम 18 अक्टूबर 2019 से, तो मेरे हिसाब से तो करवा लेंगे आराम से, क्योंकि यूपी पीसीएस ने पहले भी ये किया हुआ है, ठीक है। तो मेरी आप जो लोग मेंस की तैयारी कर रहे हैं उन लोगों से सीधी सिंपल राय है कि आप लोग तैयारी जारी रखें, इधर उधर की चीज़ों में मत पड़िए। अगर ऑफिशियली जो है साइट पे डिक्लेयर कर दिया गया कि हाँ भैया ये जो है एग्ज़ाम की क्या स्थिति है, एडमिट कार्ड आएगा या फिर जो है निरस्त होगा या पोस्टपोन होगा, जैसा भी होगा। देखिए ये हुआ क्यों है, ये जहाँ तक समझ में आ रहा है ये है कि जो अभी रिजल्ट आया था शायद 30 मार्च को आया था 2019 को, उसमें जो महिला आरक्षण से रिलेटेड कुछ विवाद हो गया कि महिला जो आरक्षण है सिर्फ यूपी की महिलाओं को मिला है, बाहर की महिलाओं को नहीं मिला है, शायद ऐसा कुछ हुआ है। एग्जैक्टली अभी जो है कहीं से भी कुछ पता नहीं चल पा रहा है। ऑफिशियल जो आपकी साइट पे आएगा उस पर ही आप लोग देखते रहिएगा। मैं आपको बता दूंगा यहाँ पे, अ, ज़्यादा इधर उधर, इधर उधर झांकने की ज़रूरत नहीं है, आप सिंपल सीधा पढ़ाई करते रहिए। लास्ट के टाइम है, अब ज-, जैसे ये वाली जो खबर आई है उसके बाद फिर बहुत सारी और भी अफवाहें उड़ेंगी, ठीक है, कि निरस्त हो गया 2018 प्री में फिर से हो गया, ये सब ऐसा जब तक ऑफिशियली कुछ नहीं कहा जाता है तब तक आप लोग प्लीज़ मत मानिएगा। सिंपल सी साइट है U P P S C dot U P dot N I C dot in, वहाँ पे आप चेक करते रहिए, जो भी चीज़ होगी हमारे Telegram channel study for civil services में भी आपको बता दिया जाएगा। लेकिन यहाँ ध्यान ये रहे कि परिणाम निरस्त हुआ है, मतलब सिंपल बात यह कि शायद ये रिवाइज्ड रिजल्ट दे देंगे, ठीक है। तो एक चीज़ ये भी है समझने वाली, फिर कुछ लोग कहेंगे कि रिवाइज रिजल्ट में मान लीजिए किसी का हो गया तो उसको तो यार 10 दिन भी नहीं मिले तैयारी करने को, तो क्या ये परीक्षा पोस्टपोन हो सकती है? तो ये सारी चीज़ें जो है ऑफिशियल है, ये ऑफिशियल जो है हमारे चेयरमैन है जो यूपी पीसीएस के, वही क्लियर करेंगे। तो प्लीज़ आप इसमें आपस में कुछ कमेंट बाजी अगर कर सकते हैं, कोई किसी को पता हो एग्जैक्टली तो ही बात करें, वरना ऑफिशियली ही जाएं आप लोग, ठीक है। ऑल the best है। मेरे हिसाब से तो पढ़ाई करते रहना वो ज़्यादा बेटर ऑप्शन है।